हेलो दोस्तों, अगर आप भी सोयाबीन की खेती करते हैं और आपकी सोयाबीन भी फूल और फलियों की अवस्था में है और आप अपनी सोयाबीन की इल्लियों से अगर परेशान हैं या सभी प्रकार की इल्लियों को एक साथ में कंट्रोल करना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए है। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा किसान भाइयों indoxacarb के बारे में और साथ में आपको ये भी बताऊंगा कि वो किस प्रकार से इल्लियों को ख़त्म करती है, यानी कि उसका जो इल्लियों को मारने का जो तरीका है वो किस प्रकार से है। तो अगर किसान भाइयों आप भी सोयाबीन की खेती करते हैं तो ये वीडियो आपको ज़रूर देखना चाहिए। indoxacarb का नाम तो आपने सुना होगा और बहुत सारे किसान भाई इसका इस्तेमाल भी करते हैं, पर यह बहुत बेहतरीन टेक्निकल है इसका। और इसके साथ में जो भी हमारे रस चूसा कीट है और जो भी सभी प्रकार की जो इल्लियाँ हैं वो एक साथ में कंट्रोल करने के लिए इस दवाई का प्रयोग किया जाता है। तो इसका मोड ऑफ एक्शन आपको जानना है या पूरी जो प्रक्रिया है आपको किस प्रकार से हमारी फसलों में काम करती है, इसकी जानकारी आपको थोड़ा सा मैं इस वीडियो में डिटेल में देना चाहूँगा। तो किसान भाई सबसे पहले तो आपको ये बता देता हूँ मैं कि indoxacarb की सबसे पहले जो बनाया गया था वो ड्यूपॉन्ट कंपनी के द्वारा बनाया गया था, जिसको अवांट के नाम से निकाला गया था और बहुत प्रचलित भी हुआ था और किसान भाई इस नाम को अच्छे से जानते हैं। आज भी एक indoxacarb जो है अपने मार्केट में आपको कहीं पे भी मिल जाएगा। अब बात करता हूँ आपको किसान भाइयों कि इसका जो मोड ऑफ एक्शन है, यानी कि जो हम इसका उपयोग करते हैं तो ये कितने दिनों में काम करती है और कितने समय में इल्लियों से हमारी फसलों को छुटकारा मिल जाता है। तो किसान भाइयों जब भी आप इसको डालते हैं तो मात्र चार घंटे के अंदर ये आपकी फसलों में नुकसान होने की प्रक्रिया को बंद कर देती है। यानी कि आपने इसको स्प्रे किया और चार घंटे के बाद में आपको चाहे आपको इल्ली दिखाई देगी जीवित, पर वो फसलों को खा नहीं चाहिए, खा नहीं पाएगी। उसका कारण आपको बता देता हूँ, उसका मोड ऑफ एक्शन, वो जो इसकी जो मारने की जो प्रक्रिया है ना वो कुछ विशेष है अन्य दवाइयों के मुकाबले, इसलिए इस दवाई को बहुत खास माना जाता है बड़ी इल्लियों के सभी प्रकार की इल्लियों को कंट्रोल करने के लिए। मोड ऑफ एक्शन की अगर बात करूँ किसान भाइयों में इसके indoxacarb के, तो ये बहुत बेहतरीन है। जैसे ये जहर के संपर्क में इल्लियाँ आती है और मान लीजिए कि पत्तियों पर ये विष गिरा और उसके बाद में इल्लियाँ उस पत्तियों को खाती है, तो जैसे पत्तियाँ खाती है इल्लियाँ तो उसके जो सेल्स जो रहते हैं, यानी कि जो कोशिका तंत्र है उसकी पूरी तरह से ये डैमेज कर देता है। और जैसे ये प्रक्रिया शुरू होती है तो फिर इल्लियाँ क्या है कि उस सेल डिवीज़न को ख़राब होने के बाद में उसमें क्या है कि लकवा की शिकायत हो जाती है कि वो कुछ खाने की स्थिति में नहीं रह पाती है, जिससे उसको लकवे वाली जो प्रॉब्लम होती है ना, अपने हर हर कोई इंसान जानता है कि लकवे की जो समस्या होती है उसमें खाना पीना है वो सब प्रक्रिया बंद हो जाती है। तो वही वाली जो पैटर्न है उस पर मोड ऑफ एक्शन उसका जो काम करने का वही है किसान भाइयों। जैसे ही ये जाती है तो उसको सेल जो होती है, इसकी जो कोशिका तंत्र है उसको पूरी तरह से ख़राब कर देती है ये, और आपको मात्र चार घंटे के अंदर आपकी फसल में नुकसान होना बंद हो जाता है और आपको चौबीस अड़तालीस घंटे के आसपास सारी जो इल्लियाँ हैं आपकी पत्तियों पे वो आपको सारी खेत में दिखाई देती है। तो किसान भाइयों अगर आपकी सोयाबीन में फलियाँ हैं, फलियों का टाइम जो ऐसा होता है किसान भाई, उस टाइम पे आपको तंबाकू इल्ली है, चना छेदक इल्ली है, काली इल्ली है, सभी प्रकार की इल्लियाँ लगती है। और अगर इनको आप एक ही बार में कंट्रोल करना चाहते हैं तो आपको सिर्फ indoxacarb का ही प्रयोग करना है। उसके मात्रा के बारे में भी थोड़ी सी आपको मैं जानकारी देता हूँ। बहुत सारे किसान भाई यहाँ पर थोड़ी सी मात्रा में गड़बड़ी करते थे, उसकी वजह से सही से कंट्रोल नहीं मिल पाता है। मात्रा आपको किसान भाइयों साढ़े तीन सौ एम एल प्रति हेक्टेयर के हिसाब से रखना है, यानी कि लगभग पाँच बीघा के आसपास आपको इसकी मात्रा रखनी है। आप उसको जितने भी पंप लगाना चाहते हैं आप उसको इस हिसाब से डिवाइड कर सकते हैं। तो किसान भाइयों इस मात्रा का थोड़ा सा आपको थोड़ा सा ध्यान रखना पड़ेगा। और जो लास्ट का जो स्प्रे सोयाबीन का आप इसका कीजिए किसान भाइयों, आपको 20 दिन का कवर आपकी फसलों में वो भी देखने को मिलेगा। 20 दिन का कवर तो लगभग लगभग आपको आराम से मिल ही जाता है इस इस दवाई का स्प्रे करने के बाद में, ताकि आपको दो फायदे हो रहे हैं किसान भाइयों। इसमें आपको सभी प्रकार की इल्लियाँ भी कंट्रोल हो रही है, रस चूसक कीट भी कंट्रोल होते हैं, साथ में आपकी फसलों को 20 दिन का कवर भी मिल रहा है। अगले वीडियो में मैं आपको बताऊंगा सोयाबीन में कौन सा फंगीसाइड का प्रयोग करना चाहिए, उसके बारे में डिटेल से वीडियो हम बनाएंगे। मिलते हैं अगले वीडियो में इसी प्रकार की कुछ अनुभवी जानकारी के साथ में। धन्यवाद।